आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question या असर्शन रीजन का दिया हुआ है। असर्शन कह रहा है कि Latimeria coelacanth fish is an example of living fossil और इसका रीजन वो दे रहा है कि it underwent little change during the long geological period. तो आइए इन स्टेटमेंट्स को एक एक करके स्टडी करते हैं। Latimeria ये है साइंटिफिक नेम Coelocanth fish का, जो कि एक पहले के ज़माने में एक फ़िश हुआ करती थी, तो उसको ये कह रहे हैं लिविंग fossil. तो आइए लिविंग fossil का मतलब पहले समझ लेते हैं। लिविंग fossil का मतलब है, एक तो हमें पता है fossil का मतलब क्या है। फॉसिल्स तो वो हो गए जो प्रिजर्व्ड हो गए ऑर्गेनिजम्स, यानी कि उनमें कोई चेंज नहीं आया, वो जिस एनवायरनमेंट में वो जब वो प्रिजर्व होने शुरू हुए थे और अगर अब हम उन्हें खोजेंगे तो वो उसी स्टेट में पाए जाते हैं, यानी कि प्रिजर्व्ड स्टेट में, तो उन्हें हम fossil कहते हैं। और ये लिविंग का मतलब यहाँ पर क्या हो जाता है कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो आज भी मौजूद हैं हमारे बीच और वो काफ़ी पुराने समय से इस अर्थ पर रहते आए हैं, उनमें कोई एवोल्यूशन के दौरान चेंजेस नहीं आए, कोई मेजर चेंज नहीं आया, तो इसीलिए उन्हें हम लिविंग फॉसिल्स कह देते हैं। अब देखिए इसका एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं हम। इसका एक एग्जाम्पल है लिम्यूलस, यानी कि किंग क्रैब। अगर किंग क्रैब को देखा जाए तो जैसा ये कई मिलियन ईयर्स पहले था, ये बिल्कुल आज वैसे ही दिखता है, यानी कि एवोल्यूशन के टाइम इसे चेंज होने की ज़रूरत महसूस नहीं हुई, तो इसी वजह से इसको हम लिविंग fossil कहते हैं। Latimeria में भी ऐसा ही देखा गया है कि जैसा ये इसकी फॉसिल्स अगर कोई थी वो देखी गई और आज का प्रेजेंट ऑर्गेनिज्म देखा गया तो दोनों में बहुत ही माइनर अगर कोई चेंज आया होगा तो आया होगा, वरना मेजरली वो बिल्कुल सिमिलर दिख रहे हैं, यानी कि नो चेंज। सो Latimeria एक लिविंग fossil है। तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाता है ट्रू। अब देख लेते हैं सेकंड ऑप्शन, सेकंड जो रीज़न इसने दिया है कि it underwent little change during long geological period. तो जी हाँ, यही क्राइटेरिया होता है लिविंग fossil डिक्लेयर करने का। तो हमारा रीज़न जो है वो असर्शन को फुल्ली जस्टिफाई कर रहा है। तो हमारा आंसर क्या हुआ कि A, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. So this is our final answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।